हेलो दोस्तों, आप सबीका एक बार फिर से स्वागते सिजरियंस चैनल पर आज मैं आपको सिखाऊंगा कि वाइफाई के पासवर्ट को कैसे हैक करते हैं इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं एक बार आपको बताना चाहूंगा कि आप इस ट्रिक के थूरू सिर्फ उन्ही वाइफाई के पासवर्ट को हैक कर सकते हैं जिनसे आप पहले कम से कम एक बार या उससे ज़ादा बार कनेक्ट हो चुके हों अगर आप इस ट्रिक को किसी ऐसे वाइफाई पर यूज़ करने की कोशिश कर रहे हैं जिससे आप अभी तक एक बार भी connect नहीं हुए हैं तो आप इस trick को उस wifi पर use नहीं कर पाएंगे तो चलिए तुरू करते हैं इस वीडियो को इसके लिए सबसे पहले आपको command prompt को open करना होगा command prompt open करने के लिए आप search box में cmd type कर सकते हैं और enter press करें उसके बाद आपके सामने command prompt open हो जाएगा command prompt के open होने पर आपको वहाँ पर एक command type करने होगी जिससे आप उन सब भी wifi को देख सके जिन से आप पहले connect हो चुके हैं तो चलिए मैं command लिखूँगा command है नेटिश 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 वलन शो प्रोफाइल जैसे मैं यह command यहाँ टाइप करता हूँ उसका मुझे enterprise करना है enterprise करते से मेरे पास एक list आजाएगी wifi की जिन से मैं अरड़ी connect हो चुका हूँ तो अब इन में से मैं किसी भी एक wifi को hack करके आपको देखाऊँगा मैं सभी को नहीं दिखाऊँगा क्योंकि ऐसा करने से वीडियो काफी लंबी हो जाएगे तो मैं सबसे पहले वाले wifi को चूज करूँगा यहाँ पर जिसका नाम है seod तो उसे hack करने के लिए मैं simple सी command को यूज करूँगा और यह जो command है वो होगी same command जिसे हम और एक वाड़ टाइप कर चुके हैं इन wifi को शो करने के लिए तो चलिए command हम उसे use करते हैं n-e-t-s-h space w-l-a-n space show space profile इसे टाइप करने के बाद हमें wifi का नाम लिखना होगा जिस wifi के password को हम शो करना चाहते हैं तो मैं लिखूँगा seod जो कि सबसे पहले wifi का नेम है उसके बाद मैं यहां पर लिखूँगा एक दूसरा code जिसे हम wifi के password को show करेंगे वह होगा k-e-y equals clear c-l-e-a-r clear जैसे ही मैं यहां पर enterprise करता हूँ मैं इसारा हमने काफ़ सारा data आ जाएगा तो हमें सबसे सिफ दो ही चीज़ें चेक करनी है एक है ssid name आप यहां देखेंगे कि ssid name है इसमें आपको वह नेम शोगा जिस wifi को आप hack कर रहें मैं SEOD को hack कर रहा था तो यहां SEOD लिखाएगा उसके बाद जब आप यहां नीचे आएंगे तो यहां पर आप देखेंगे key content की content में आपको आपके wifi का password मिल जाएगा जिसे आप hack करना चाहरे है दोस्तों security reasons से मैं आपके इस password को visible नहीं करूँगा क्योंकि किसी के भी password को मैं इस तरह से publicly show नहीं कर सकते हैं तो दोस्तों इस तरह से अगर आप इस ट्रेक को use करेंगे तो आप उन सभी wifi के password को दोवारा से देख सकते हैं जिनसे आप एक वाय connect हो चके हैं और आप इस wifi के password को use करके दोवारा से connect हो सकते हैं तो दोस्तों अगर आपको ये video पसंद आया हो तो इस video को like करो अपनी दोस्तों को साथ शेयर करो और अगर आपको कुछ पूछना है तो comment box में comment करो और दोस्तों इस channel को subscribe करो चैनल को subscribe करने के बाद बगल में एक bell icon होगो प्रेस करो, क्योंकि जैसी आप इस bell icon पर प्रेस करेंगे, आपको मेरे दोरा बनाये के सभी वीडियोज के अपडेट टाइम पर मिलते रहेंगे तो दोस्तों अब आपसे मिलता हूँ अपने अगले वीडियो में तब तक की लिए goodbye and take care